तो अभी हमने 26 का डिवाइड करना है किसमें, वन फाइव में। इसको ऐसे लिख सकते हैं one five divided by twenty six या one five by twenty six. Twenty six का हम डिवाइड कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। यदि दो अंक की संख्या दो अंक के साथ तुलना करूं, क्या ये छब्बीस से बड़ा है? बड़ा है? नहीं है। तो हम क्या करेंगे, पॉइंट लेंगे, जीरो लिख देंगे। अब बड़ा है, यस। चलिए डिवाइड करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या समझने का प्रयास किया कि अपने डिवाइड करने की शुरुआत कैसे करनी है। अब हम 26 को 1 से लेकर 9 तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि 150 से बड़ा ना है। तो 26 को हमने जैसे गुणा किया किससे, लगाओ दिमाग, इसको हमने गुणा किया 7 से तो इससे बड़ा आ रहा है। इसको गुणा किया हमने 6 से तो अभी आपका इससे बड़ा आ रहा है। 26 को हमने गुणा किया किससे, 5 से, पाँच संग तीस, तीन के लिए आ गया, ठीक है, और दस तीन तेरह, तो भाग गया कितना, पाँच बार आ गया वन थर्टी। फिर हमने सब्सट्रैक्ट किया कितना आ गया, ट्वेंटी पॉइंट लगा रखा है, जीरो आ गया, ठीक है। ध्यान रखें इसके बीच का जो डिफरेंस है वो आपका छब्बीस से कम रहेगा। इसके बीच का डिफरेंस कितना है, बीस है, जो कि छब्बीस से कम है। इसका मतलब हमने डिवाइड सही किया है। ऐसा करके अपना डिवाइड सही या गलत भी साथ ही साथ चेक कर सकते हैं। अब छब्बीस को कौन सी संख्या से गुणा करें कि इससे बड़ा ना आए, लगाओ दिमाग। तो छब्बीस को हमने गुणा कर दिया किससे, सात से, तो सात संग बयालीस, चार के आ गया, चौदह और चार कितना, अट्ठारह, ठीक है। तो डिवाइड कितने हो गया, सात बार कितना आ गया, एक सौ बयासी, फिर माइनस किया कितना आ गया आपका आठ और एक, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे। ये आपका answer आ गया जो कि हम अपना इसके इक्वल टू में लिखते हैं। ओके, समझ गए। तो इस प्रकार से हमने ये एक डिवाइड करना सीखने का प्रयास किया।